हेलो फ्रेंट्स वेल्कम बैक इस वीडियो में हम बात करेंगे थ्रेट्स की युनिट फाइव थ्रेट्स तो होता क्या है थ्रेड एध्रेड इस सिंगल स्ट्रीम ऑफ कंट्रोल इन फ्लो अफ प्रोग्राम मतलब कोई भी सीक्वेंस जो प्रोग्राम की है एक फॉर लूप ज झाल में मैमोरी लाषी कले मोडल फ्रों फ्रों त्रीश्च ओव सैक्रीं मडूंशहीं क्यूंश मॉड़न है क्व बोथ लोग्लमंणल के द्लंतर के चिको , जानि जो हमारी मशीन है, जो हमारा मॉडल है, जो ठ्रेड है, वो दोनों sih मेमोरी को यूज़ करता है चाहे अच्छाहे वह गलोबल मॉइमोरी हो या लोकल मेमोरी हो, उसके बात, यह लेकिन एक चीज़ हमें पता होनी चीए यह model बहुत पूर परफॉर्मेंस देता है क्यों क्योंकि physical distribution होता है machines की memories का यह physical distribution पहले ही हमने अलॉट कर दिया इस process को तो में भी इसकी requirement जादा कियो या इसकी requirement कम कियो हमने जादा अलॉट किया हुआ है तो इससे performance काफी पूर होती है that is why we need threats तो threats होता गया है थ्रेट प्रोवाइट software portability क्यों threats यह reasons थ्रेट प्रोवाइट software portability inherent support for latency hiding scheduling load balancing then ease of programming and widespread use अब पोजिक्स थ्रेड आया था बीच में जब थ्रेड चला था तो पोजिक्स थ्रेड इंट्रोड्यूस हुआ था जिसको तो standard threat माना गया और पी थ्रेड कहते हैं इसे और यही पोजिक्स थ्रेड हर जगे multi-threading के concepts को इंट्रिड्यूस करता है जैसे जावा थ्रेट्स त्रेट्स एंटी थ्रेट्स और सी थ्रेट्स इस सरी किसे अब पी थ्रेड क्या है सेट ओफ सी लेंग्विज प्रोग्राम्स एंड प्रोसीजर्स इस अट्रेड्स सेम चीज़ सीक्वेंस ऑफ प्रोग्राम्स इस थ्रेड्स अब वाय थ्रेड पी थ्रेड्स एक तो लाइट वेट थे से efficient communication थी rror time scheduling थी और asynchronous event handling हो रही थी अबこんにちは कैसे करते हैं कैसे हम किसी भी थ्रेट को create करते हैं और terminate करते हैं तो create a thread we just need pthread underscore create और उसके अंदर arguments यहां लिखे हैं pthread underscore t यानि thread handle pointer है यह constant pthread attribute यह attribute का pointer है इस तरीके हम thread create करते हैं अब thread के routines की बात करते हैं 5 routines होते हैं thread के जैसे pthread create पहला routine उसके attributes pthread exit दूसरा routine फिर pthread cancel pthread attrinit यानि attribute initialize then pthread attr destroy attribute destroy अब thread create करने के लिए क्या करेंगे normal c language की तरह हम सबसे पहले तो main function create करेंगे उसके पी thread create का यूज करेंगे thread को create करने के लिए उसके फ्रेड के जो भी arguments होते हैं हम उन्हें देंगे जैसे thread attribute start routine argument यह arguments देंगे उसके आद programs अगर thread create करने की limit को exceed कर देता है तो या तो program fail हो जाएगा या wrong results देने लगेगा अब थ्रेड के attributes की क्या बात करते हैं thread जब create होता है तो उसमें already कुछ attributes होते हैं और कुछ attributes programmer उन्हें add कर सकता है और जो यह init है यह initialize करने के लिए उस होता है और destroy to destroy object in a thread फिर thread binding और scheduling की बात करें इसमें क्या होता है कुछ threats operating system खुद control करता है और कुछ कोई और processor control करते हैं this is thread binding and scheduling then terminating a thread किन-किन caseों में terminate होता है एक thread first case when work is done जब thread का work complete होया तब वो terminate होता है second उससे जब यह command दिख जया P thread exit then P thread cancel दिख गया तब भी operation interfere हो जाएगा then उसे exit दिख गया तब interfere हो जाएगा और at last जब thread का वो खतम हो जाए तब वो exit हो जाएगा उसके बाद end में जब भी P thread underscore exit दिखेगा हमारा thread terminate हो जाएगा तो यह था thread दो command दो इसकी main commands है एक तो create or termination जो P thread underscore create होता है और P thread underscore exit होता है इसके command उसके आद इसके पांच routines थे P thread create P thread exit P thread cancel P thread attribute initialize and P thread attribute destroy this was wholesome thread और इसके इस वीडियो के लिए इतना ही thank you very much